दोस्तों, Aaj ki video mai hum dekhne wale hain sting energy drink, इसको पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। आजकल आप देखते होंगे छोटे से लेकर बड़े लोग, बहुत लोग इसको पी रहे हैं। कुछ लोग पानी की तरह पी रहे हैं, कुछ लोग कोल्ड ड्रिंक की तरह पी रहे हैं और कुछ लोग energy drink की तरह एक या दो बोतल पी रहे हैं। अगर आप इस बोतल को देखेंगे तो इस पर साफ-साफ लिखा है ये कैफीनेटेड ब्रेवरेज है, इसके अंदर काफ़ी कैफी, कैफीन होता है। साथ में इसके अंदर लिखा भी हुआ है कि कैफीन की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा है। प्लस इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है 500 ml से ज़्यादा एक दिन में नहीं लेनी चाहिए किसी को भी। 500 ml का मतलब ये 250 ml की बोतल है, इसको दो बोतल से ज़्यादा नहीं पीना चाहिए। 20 रुपये वाली बोतल है और कई लोग तीन तीन चार चार पाँच पाँच बोतल भी पीते हैं। बट क्या होता है जब अगर ज़्यादा बोतल आप पी लेते हैं, तो Aaj ki video में मैं बताने वाला हूँ, एक्सपेरिमेंट के थ्रू आपको समझाने वाला भी हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले गिलास में इस Sting energy drink को ले लेते हैं। उसके बाद मैं इसमें मिलाऊंगा दोस्तों bleaching liquid. Bleaching liquid normally use होता है कपड़े वगैरह को, कोई दाग है कुछ है क्लीन करने के लिए। तो इसके अंदर मिला के देखते हैं इसका जो कलर है, रेड कलर, इतना अच्छा दिखने वाला जो रेड कलर है, क्या वो फीका पड़ेगा, उड़ेगा या नहीं उड़ेगा। तो ये इसके अंदर मिला दिया और देखिएगा किस तरीके से ये हो गया है। और इसका जो कलर है वो ऑलमोस्ट मैजिक की तरह चला जा रहा है और ये देखिएगा ऑलमोस्ट अब ये पानी की तरह दिखनी शुरू हो गई है। ये तो था दोस्तों कि ब्लीचिंग लिक्विड को स्टिंग के अंदर डालते हैं तो क्या होता है। अब बात करते हैं इस आ, ड्रिंक की, तो इससे थोड़ा एनर्जी तो मिलती है, बट इससे अगर आप ज़्यादा मात्रा में लेते हैं heart attack, blood pressure effect, नींद ना आना, टेंशन, इस तरह की प्रॉब्लम होने का खतरा भी लेता है। तो इसको एक स्मॉल क्वांटिटी में लेना चाहिए, जैसा कि बताया भी हुआ है, ज़्यादा नहीं पीना चाहिए और कोशिश कीजिए ना ही इसकी ज़रूरत पड़े। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और सबके साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा।